Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 11 November 2021। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस मशहूर मलयालम अभिनेत्री का 84 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? Option A Saranya Sasi, option B Kozhikode Sharada, option C Priya Prakash, option D Chitra. देखिए, मशहूर मलयालम अभिनेत्री कोझिकोड शारदा का 9 November 2021 को एक मेडिकल कॉलेज में निधन हो गया। वे 84 वर्ष की थी और पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रही थी। कोझिकोड की रहने वाली शारदा एक प्रसिद्ध रंगमंच कलाकार थी, जिन्हें कोझिकोड शारदा के नाम से जाना जाता था। फिल्म जगत में उनकी अपनी पहचान बनाने वाली अभिनेत्री ने साल 1979 में अपनी पहली मलयालम फिल्म अंगाकुर में काम किया है। उन्होंने लगभग 80 फिल्मों में काम किया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी कोझिकोड शारदा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत और किस देश ने हाल ही में तकनीकी सहयोग को और प्रगाढ़ बनाने के लिए नवाचार के क्षेत्र में एक द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? Option A Pakistan, option B चीन, option C Nepal, option D Israel. देखिए, भारत और इजराइल ने हाल ही में तकनीकी सहयोग को और प्रगाढ़ बनाने के लिए नवाचार के क्षेत्र में एक द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। भारत और इजराइल ने ड्रोन, रोबोटिक, कृत्रिम बुद्धिमत्ता और क्वांटम कंप्यूटिंग समेत अपनी अगली पीढ़ी की प्रौद्योगिकी और उत्पादों के संयुक्त रूप से विकास हेतु समझौता किया है। यह उनके बीच बढ़ते रक्षा संबंधों का प्रतीक है। भारतीय रक्षा मंत्रालय ने कहा कि यह बढ़ते भारत इजराइल तकनीकी सहयोग का एक ठोस प्रदर्शन है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी इजराइल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे अगले नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है? Option A vice admiral R Hari Kumar, option B vice admiral Ravneet Kumar, option C vice admiral Adhir Arora, option C vice admiral Shrikant. देखिए, सरकार ने वाइस एडमिरल आर हरि कुमार को नौसेना स्टाफ का नया प्रमुख नियुक्त किया है। मौजूदा नौसेना प्रमुख एडमिरल करमबीर सिंह 30 November 2021 को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। Vice admiral R Hari Kumar को 1 जनवरी 1893 को भारतीय नौसेना की कार्यकारी शाखा के रूप में नियुक्त किया गया था। लगभग 39 वर्षों की अपनी लंबी और विशिष्ट सेवा के दौरान उन्होंने विशिष्ट कमांड, स्टाफ और निर्देशात्मक नियुक्तियों पर काम किया है।
वाइस एडमिरल आर हरि कुमार ने INS Nishank missile corvette, INS Kora और guided missile destroyer destroyer INS Ranvir पर कार्य किया है। साथ ही उन्होंने भारतीय नौसेना के विमान वाहक पोत आईएनएस विराट पर भी बतौर कमांडर अपनी सेवाएं प्रदान की है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए होगा, वाइस एडमिरल आर हरि कुमार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए 15 मार्च, ऑप्शन बी 10 अगस्त, ऑप्शन 12 अगस्त, ऑप्शन सी 10 जनवरी, 10 नवंबर, ऑप्शन डी 25 दिसंबर। देखिए, प्रत्येक साल 10 नवंबर को संपूर्ण विश्व में शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस के रूप में मनाने का चलन है। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस है। यह दिवस समाज में विज्ञान की महत्वपूर्ण भूमिका पर प्रकाश डालता है। यह दिवस साल 2002 में पहली बार मनाया गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी 10 नवंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत सरकार ने यंग इन्वेस्टर्स इनोवेटर्स के लिए किस तारीख को मेंटरशिप प्रोग्राम लॉन्च किया है? ऑप्शन ए 8 November 2021, ऑप्शन बी 5 November 2021, ऑप्शन सी 2 November 2021, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखिए, भारत की स्वतंत्रता के 75वें वर्ष को चिन्हित करने के लिए केंद्र सरकार ने यंग इनोवेटर्स के लिए मेंटरशिप प्रोग्राम शुरू किया है। भारत सरकार के केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 8 नवंबर 2021 को पहली बार एक मेंटरशिप प्रोग्राम की शुरुआत की है। यह कार्यक्रम एक अखिल भारतीय योजना के तौर पर शुरू किया गया है, जिसमें जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा समर्थित हर जिले में स्टार कॉलेजों की परिकल्पना की गई है। यह परामर्श कार्यक्रम भारत में वैज्ञानिक अनुसंधान और नवाचार प्रयासों को मजबूत करने जनता करके जनता के बीच वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा देने में मदद करेगा। यह कार्यक्रम नेटवर्किंग, आउटरीच और हैंड होल्डिंग की अवधारणा की दिशा में मदद करेगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए 8 नवंबर 2021। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है, अभी हाल ही में भारत ने अफगानिस्तान पर एनएसए स्तरीय शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है। इस शिखर सम्मेलन में कुल कितने देश शामिल हुए हैं? ऑप्शन ए नौ, नौ देश, ऑप्शन बी 13 देश, ऑप्शन सी 7 देश, ऑप्शन डी 12 देश। देखिए, भारत ने 10 नवंबर 2021 को अफगानिस्तान में लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकार के पतन और इस देश में तालिबान के अधिग्रहण के बाद पड़ोसी अफगानिस्तान में चल रही स्थिति पर चर्चा करने के लिए एक क्षेत्रीय शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है।
इस सम्मेलन की अध्यक्षता भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल कर रहे हैं और ईरान, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और तजाकिस्तान के उनके समकक्ष भी इस सम्मेलन में उपस्थित हुए हैं। हालांकि चीन और पाकिस्तान पहले ही कह चुके हैं कि वे इस सम्मेलन में शामिल नहीं होंगे और इस सम्मेलन के लिए अफगानिस्तान से किसी प्रतिनिधिमंडल को आमंत्रित नहीं किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन, ऑप्शन सी, सात देश कर रहे हैं भारत मिला के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय नौसेना का प्रोजेक्ट 75 के तहत चौथी स्कॉर्पियन पनडुब्बी सौंपी है, उसका नाम क्या है? Option A Vela, option B Gone, option C Tim, option D Moong. देखिए, भारतीय नौसेना का प्रोजेक्ट 75 के तहत चौथी पनडुब्बी वेला सौंपी गई है। प्रोजेक्ट 75 में स्कॉर्पियन क्लास की छह पनडुब्बी शामिल है। ये सभी पनडुब्बी मेड इन इंडिया है। अब तक जितनी भी पनडुब्बी इस प्रोजेक्ट के तहत बनी है उन्हें मझगांव डॉक से बिल्डर्स लिमिटेड मुंबई में बनाया गया है। इसका फ्रांस में मेसर्स लेवल ग्रुप के साथ समझौता है। वेला पनडुब्बी को बनाने की शुरुआत जो है आपका 6 मई 2019 को हुई थी। इसके बाद इसके बंदरगाह और समुद्री की समुद्र के अंतर अंदर जुड़े ट्रायल, जिनमें हथियार और सेंसर का ट्रायल शामिल था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए वेला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आईसीसी की तरफ से अक्टूबर 2021 के लिए किस सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर एवं सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर को चुना गया है? ऑप्शन ए में है आपका विराट कोहली और स्मृति मंधाना, ऑप्शन बी आसिफ अली और Laura Denali Delaney, option C Babar Azam और Megan Schutt, option D Tim Paine और सना मीर। देखिए, पाकिस्तान के बल्लेबाज आसिफ अली और आयरलैंड की ऑलराउंडर लॉरा डेलानी को अक्टूबर के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने सर्वश्रेष्ठ पुरुष और महिला खिलाड़ी चुना। आसिफ ने बांग्लादेश के साकिब अल हसन और नामीबिया के डेविड वाइसी को पछाड़कर पुरुष वर्ग का पुरस्कार अपने नाम किया, जबकि महिला वर्ग में लॉरा ने टीम की अपनी साथी गेबी लुइस और जिम्बाब्वे की मेरी ऑन मुसोंडा को पछाड़ा है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी आसिफ अली जो कि पाकिस्तान से है और लॉरा डेलानी जो कि आयरलैंड से है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने स्वर्ण जयंती फेलोशिप के लिए कितने वैज्ञानिकों का चयन किया है? ऑप्शन ए सत्रह, ऑप्शन बी अठारह, ऑप्शन सी उन्नीस, ऑप्शन डी दस।
देखिए, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने स्वर्ण जयंती फेलोशिप के लिए सत्रह वैज्ञानिकों का चयन किया है। इन वैज्ञानिकों को अभिनव अनुसंधान, विचारों और विभिन्न विषयों में अनुसंधान एवं विकास पर प्रभाव पैदा करने की क्षमता के लिए सम्मानित किया गया है। भारत की स्वतंत्रता के पचासवें वर्ष के उपलक्ष्य में भारत सरकार द्वारा स्वर्ण जयंती फेलोशिप योजना की स्थापना की गई थी। यह एक प्रमाणित ट्रैक रिकॉर्ड वाले चयनित युवा वैज्ञानिकों को विशेष सहायता प्रदान करता है ताकि वे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के अग्रणी क्षेत्रों में बुनियादी अनुसंधान को आगे बढ़ा सके। इस पुरस्कार में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा पाँच साल की अवधि के लिए पाँच लाख रुपए प्रतिवर्ष के अनुसंधान अनुदान के साथ मूल संसाधन से प्राप्त वेतन के अलावा पच्चीस हजार रुपये प्रति माह की फेलोशिप शामिल है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए सत्रह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने राष्ट्रपति भवन में वर्ष 2020 के लिए कितने चयनित व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार प्रदान किए? Option A 116, option B 117, option C 118, option D 119। देखिए, हाल ही में भारत के राष्ट्रपति ने राष्ट्रपति भवन में वर्ष 2020 के लिए 119 चयनित व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार प्रदान किए। इस सूची में सात पद्म पद्म विभूषण, 10 पद्म भूषण और 102 पद्मश्री पुरस्कार शामिल हैं। पद्म पुरस्कारों की घोषणा प्रतिवर्ष जो है आपका गणतंत्र दिवस पर की जाती है। वर्ष 1954 में स्थापित यह पुरस्कार संक्षिप्त रूप से वर्ष 1978 और वर्ष 1979 और वर्ष 1970, 1993 से वर्ष 1997 के दौरान निलंबित हुआ। यह भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है। यह ऐसी सभी गतिविधियों या विषय के क्षेत्रों में उपलब्धियों की पहचान करता है जिसमें सार्वजनिक सेवा का तत्व शामिल है। ये पुरस्कार तीन श्रेणियों में दिए जाते हैं। पहला पद्म विभूषण, जो कि आपका असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। दूसरा पद्म भूषण, जो कि आपका उच्च कर्म की विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। और तीसरा है पद्मश्री, जो कि आपका प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित सेवा के लिए दिया जाता है। पद्म भूषण और पद्मश्री के बाद जो है पद्म पुरस्कारों के पदानुक्रम में पद्म विभूषण जो है आपका सर्वोच्च है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी 119। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.